हेलो बच्चों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel quality coaching online classes में। मैं आज आपको पढ़ाने जा रहा हूं average का पार्ट टू। जैसा मैं बोला था, हर वीडियो में मैं कुछ नए कॉन्सेप्ट, नए क्वेश्चन आपके पास लेके आऊंगा बीकॉम एंट्रेंस के लिए, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए। तो आइए इस वीडियो में भी हम डिस्कस करते हैं कुछ नए नए कॉन्सेप्ट के बारे में बच्चों। तो क्वेश्चन आपके सामने है, the average of odd numbers from one to N. यही तो कॉन्सेप्ट है क्या कि average of odd number from one to n बोल रहा है कि एन नंबर तक, एन natural number तक average क्या होगा। लास्ट वीडियो में जो मैंने बताया था कॉन्सेप्ट, वो फर्स्ट वर्ड का यूज कर रहा था। किसका कर रहा था? फर्स्ट वर्ड का। यहां बोल रहा है क्या, one to n odd natural numbers का average बताओ। तो एकदम सिंपल से इसमें फॉर्मूला क्या लिख लो बच्चों कि यहां पे लास्ट odd नंबर क्या होगा बच्चों, last odd number plus one upon two, that's your average, that's your average. यही आपका average है, बस सिंपल सा है ना। Last odd number plus one upon two, यही तो average है। जैसे मैंने आपसे पूछ बोला कि बच्चों आप फाइंड करो, क्या क्वेश्चन मैंने बोला, find the average, average of odd number, odd number from one to sixty. कहां तक बोला बच्चों, वन टू सिक्सटी, सिक्सटी बोला तो सिक्सटी तो आपका क्या है, इवन नंबर है ना, तो उससे पहले का odd क्या आ रहा है, फिफ्टी नाइन आ रहा है। क्या आ रहा है बच्चों, फिफ्टी नाइन आ रहा है पहले का, उससे जस्ट पहले वाला odd फिफ्टी नाइन है, प्लस वन कर दिया, अपॉन टू कर दिया, आ गया थर्टी आंसर। एकदम सेकेंड्स में आंसर आएंगे बच्चों, सेकेंड्स में। अब आपको मन कर रहा हो क्या कि नहीं मैं odd नंबर लिखूंगा और लिख के पता करूंगा, सॉल्व करूंगा, तो करो, देखो कितना समय लगता है। एकदम सिंपलेस्ट वे आपके लिए लेके आ रहा हूं मैं, ठीक है। अच्छा, प्रूफ कर दूं कि सही है या गलत, ठीक है, तो अब प्रूफ करता हूं। अब मैं इसी क्वेश्चन को चेंज कर देता हूं, बोला हूं find the average of odd numbers from one to ten. क्या बोला मैंने बच्चों, वन टू टेन। अगर फॉर्मूला से लगाऊंगा तो क्या आएगा बच्चों, नाइन, पहले भाई से जस्ट पहले नाइन होता है, अब plus one upon two that is five, है ना। ये मैंने फॉर्मूला से लगाया। अब मैं चेक कर लेता हूं, वन Plus two, sorry two is the even number, three plus five plus seven plus seven के बाद कौन सा आएगा बच्चों, नाइन अपॉन एक दो तीन चार पाँच, पाँच कर लिया, कितना है तीन एक चार, चार पाँच नौ, नौ नौ अट्ठारह, अठारह सात पच्चीस, पच्चीस डिवाइड बाई फाइव कर दिया, आ गया बच्चों फाइव, है ना, एकदम देखो उससे आंसर सेम है ना, तो कहीं कुछ भी दिक्कत नहीं है। मैं जो प्रीवियस बताया था उसको भी रिकॉल कर दूं, मैंने प्रीवियस को, आ, वीडियो में बताया है आपको क्या कि find the average of first ten odd numbers, first ten odd numbers बोला था। तो मान लीजिए मैं बोला था क्या, first, first ten odd numbers, ठीक है, जब ये वर्ड मैंने बोला था फर्स्ट टेन odd numbers, ठीक है ना, यहाँ पे टेन कर लेता हूँ, ठीक है, टेन odd numbers, तो इसका मैंने क्या आंसर बताया था कि सेम टेन ही इसका आंसर हो जाएगा, यही बताया था ना। लेकिन यहाँ पे कुछ अलग है, find the average of odd numbers from one to ten, एक से दस के बीच में जितने odd numbers आते हैं, ठीक है। तो करना क्या है, last odd plus one upon two. Clear हुआ कॉन्सेप्ट? चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट सीखते हैं बच्चों। तो बच्चों एक और नए कॉन्सेप्ट के साथ मैं आपके सामने, चलिए क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करेंगे, बट उसके पहले कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं क्या है और रूल को। तो बच्चों कह रहा है कि the average of even number from one to n, पिछले बारे में ऑड था, इस बार क्या आ गया, इवन आ गया। कहने का मतलब है कि और बोल देता है क्वेश्चन बच्चों कि एक से लेके, एक से लेके दो हजार तक में जितने भी इवन संख्याएं आती हैं उनका average क्या होगा। अब तुम तो जोड़ोगे नहीं कि दो चार छः आठ जोड़ते हैं तब फाइंड करते हैं, समय लग जाएगा ना बच्चों उसमें काफी ज्यादा। तो क्या करना है, बस सिंपल सा एक मेरा छोटा सा ट्रिक फॉलो करना और आंसर सामने आ जाएगा। करना क्या है, लास्ट इवन नंबर, क्या है बच्चों, लास्ट इवन नंबर। इस एन संख्या में लास्ट इवन नंबर कौन सा है, उसमें बस टू प्लस कर देना और डिवाइड बाई टू कर देना और आपका आ गया average, है ना। कुछ नहीं करना था। लास्ट इवन नंबर अगर बोलता है पाँच सौ तो पाँच सौ तो खुद ही लास्ट इवन नंबर है। बोलता है फोर नाइनटी नाइन तो क्या इवन है, फोर नाइनटी एट इवन होगा। बोलता है वन थाउजेंड वन लास्ट एन बोलता है वन से लेके वन थाउजेंड वन तो वन थाउजेंड इवन होगा बच्चों। तो यही फॉर्मूला अप्लाई करना है। आइए क्वेश्चन देखोगे तो और ज्यादा क्लियर होगा। बोला है what is the average of even number from one to sixty. Average निकालना है बच्चों, एक से लेके साठ तक में जितने भी इवन नंबर आते हैं उनका average निकालना है। तो क्या ऐसे करूं क्या, two plus four plus six plus eight plus ten plus twelve plus fourteen plus sixteen और जोड़ते जाऊं क्या, बहुत टाइम लेगा ना, बहुत टाइम लेगा। आओ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं सिंपल सा। Average is equals to क्या था, सिक्सटी।
सिक्सटी तो खुद ही इवन नंबर है, है कि नहीं? तो सिक्सटी मैंने पुट कर दिया, प्लस टू कर दिया, अपॉन टू कर दिया। देखो sixty plus two upon two कर दिया, क्या आ गया? Sixty two upon two, answer solve हो गया। टू थ्री जा सिक्स और टू वन जा two, that is your answer thirty one. ई तीन सेकेंड चार सेकेंड, कॉन्सेप्ट भी कुछ नहीं याद करना है, आपको लर्न हो चुका है। देखो odd में क्या था, लास्ट odd नंबर और एक वन क्या है, odd संख्या है, उसको प्लस वन कर देना है। इसमें क्या था, लास्ट इवन नंबर है ना, और प्लस टू कर देना है क्योंकि टू इवन होता है, और डिवाइड बाई टू दोनों में ही था, डिवाइड बाई टू दोनों में ही था। जितना प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चन उतना ही माइंड में सेट होते जा रहा है, ठीक है। अगर वीडियो बेचा वीडियो से आपको सीख रहे हो ना, तो आप सीधे क्या करो, लाइक बटन प्रेस कर दो। चलो न्यू, तो बच्चों एक और नए कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं इस वीडियो में। क्वेश्चन है और कॉन्सेप्ट है the average of square of first and consecutive even number. कह रहा है क्या average होगा उन नंबर्स का, उन इवन नंबर्स के स्क्वायर का, ठीक है। यानी किसी फर्स्ट वर्ड जोड़ के पूछे कि इवन नंबर के स्क्वायर का क्या average होगा। एग्जाम्पल से समझाता हूं, जैसे पूछ दे कि टेन, तो टेन स्क्वायर इवन नंबर्स, ठीक है ना, इवन के स्क्वायर का, ठीक है। टू का स्क्वायर हो गया बच्चों, फोर का स्क्वायर हो गया, सिक्स का स्क्वायर हो गया, ऐसे स्क्वायर के नंबर्स का average क्या होगा, बस यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसको भी एक ट्रैकल कर लो, बस छोटा सा माइंड सेट कर लो क्या कि भाई टू लिख लो, एन लिख लो, प्लस वन कर लो, हो गया, कोई दिक्कत। अब क्या करना है, बस सिंपली इस बार बाहर रखा था, इस बार क्या कर लो, अंदर रख लो, ओके हो गया। अब क्या करना है बच्चों, बस कुछ नहीं, टू यहाँ बाहर रखा, एन प्लस वन कर लिया, यहाँ टू अंदर कर लिया, टू एन प्लस वन कर लिया, कुल कितनी संख्या है, एक दो तीन, तो यहाँ नीचे क्या कर लो, तीन कर लो, बस हो तो गया सॉल्व, है ना। इसी फॉर्मूले पे रखना है, याद भी नहीं करना है, एकदम सिंपल सा, टू बाहर रखा, एन प्लस वन, टू अंदर रखा, टू एन प्लस वन, तीन संख्या, two n plus one, two n plus one, divide by three कर दिया, ठीक है। तो ये क्या होगा, किसके लिए, average of square of first and consecutive even number. Consecutive मतलब क्या होता है, लगातार, कोई ब्रेक नहीं होना चाहिए बीच में, लगातार का मतलब होता है कंसेक्यूटिव, ठीक है। इसी फॉर्मूले को अप्लाई कर देना है। अब मैं आपको करता हूं क्वेश्चन को सॉल्व, ठीक है। तो यहाँ पे है find the average of consecutive of first twenty, square of first twenty consecutive numbers. तो करना क्या था बच्चों, टू अपने मन का, एन मतलब क्या है, this is the n, this is the एन यहाँ रखा मैंने क्या, ट्वेंटी प्लस वन, टू अंदर चला गया है ना, एन यहाँ पे है प्लस वन, ठीक है, अपॉन एक दो तीन, तीन हो गया। सॉल्व कर लो, कुछ नहीं, कैसे सॉल्व करना है, बड़ा सिंपल सा, टू यहाँ रखना है ऐसे मल्टीप्लाई का सिंबल, ट्वेंटी वन, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, बीस दूनी चालीस, एक इकतालीस, multiplied by forty one divide by three, तीन से सात कट गया, ठीक है ना, सात दूनी चौदह गुणे इकतालीस, चौदह एक कम चौदह का चार हाथ में लगा एक, चौदह चौके छप्पन, एक संतावन, आ गया आंसर आपका फाइव सेवेंटी फोर होगा। प्रूफ करना है, चलो प्रूफ कर लेते हैं। प्रूफ कैसे कर लें भाई, तो प्रूफ करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी की जगह क्या लिख लेते हैं, थ्री लिख लेते हैं, तीन, ठीक है। तीन अगर रखूंगा मैं वहां पे, तो अगर मैं इस फॉर्मूले से सॉल्व करूंगा तो कैसे हो जाएगा बच्चों, टू, ठीक है, three plus one four, okay है, थ्री टू जा six plus one seven upon three, ठीक है, कितना हो गया, यहाँ चार दूनी आठ, फिफ्टी सिक्स अपॉन थ्री, यही आया ना। ये आया क्या, मैं प्रूफ कर रहा हूं आपको कि अगर तीन बोले, तीन स्क्वायर ऑफ फर्स्ट थ्री, तो फर्स्ट थ्री आसान है ना कैलकुलेट करना, टू का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर अपॉन थ्री, ठीक है, तो दो दूनी के चार प्लस सोलह प्लस छत्तीस, ठीक है, छत्तीस और चार कितना होता है बच्चों, चालीस होता है ना, चालीस और सोलह कितना होता है, छप्पन बटे में तीन। तो क्या ये ऐसे बीस बार स्क्वायर करोगे, क्या इसी तरीके से बीस बार स्क्वायर करना संभव है? फर्स्ट ट्वेंटी का स्क्वायर करना संभव है? मान चलो दस मिनट चले गए। इसीलिए हमें इस फॉर्मूले को छोटा सा ट्रिक जो है उसे याद करना है। और ये ट्रिक कुछ भी नहीं है बच्चों, टू बाहर एन प्लस वन, टू अंदर two n plus one divide by three, क्योंकि एक दो और तीन नंबर है बस, और कुछ भी नहीं। आओ और भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। मजा आ रहा है ना बच्चों? लाइक बटन प्रेस कर दो अगर मजा आ रहा है तो, और कमेंट करना ना भूलना। तो बच्चों आओ एक और कॉन्सेप्ट के बारे में समझते हैं क्वेश्चन से। The average of three number is seven and the average of first two number is five. What is the third number? तो फर्स्ट टू नंबर क्या दिया हुआ है, क्या average फाइव है, what is the third number पूछ रहा है। तो मैंने कल एक फॉर्मूला आप लोग को बताया था, क्या बताया था, average is equals to sum of observation, sum of observation upon number of observation. इसमें आपको एक बात बता दूं, ये सम ऑफ ऑब्जर्वेशन को समझिएगा, ये टोटल होता है, ये डाटा का क्या होता है, टोटल होता है। जैसे मैंने एग्जांपल बताया था कि मम्मी पापा कमाते हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, मदर कमाती है फिफ्टीन थाउजेंड कमाती हैं, और आपका इनकम जीरो है, आपकी सिस्टर का इनकम जीरो है, तो पूरे फैमिली का टोटल इनकम क्या होता है, टोटल इनकम कितना है, फोर्टी थाउजेंड है। यही है सम ऑफ ऑब्जर्वेशन। और ये बड़ा मतलब काम का कॉन्सेप्ट है बच्चों कि सम ऑफ ऑब्जर्वेशन अगर आपको क्लियर रहे कि इसको किसे कहते हैं, किसे सम ऑफ ऑब्जर्वेशन कहते हैं, तो आप बड़े-बड़े क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। यहाँ पे कैसे निकाल सकते हैं, तो average जो दिया है उसमें हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो क्या निकल आता है, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन निकल आता है बच्चों, ठीक है। तो आओ जरा देखो इस क्वेश्चन में भी ऐसा ही कुछ है। Average of three number is seven, वो तीन नंबर का एवरेज कितना दिया है, सेवन दिया है। तो हम कह सकते हैं sum of observation of three numbers, कितना बच्चों, थ्री नंबर्स। क्या करना है, सिंपल, सात तरीके इक्कीस, इक्कीस आ गया, समझ रहे हो कैसे ना, थ्री इंटू सेवन कर देना है। क्यों, क्योंकि एवरेज थ्री था तो थ्री पुट कर दिया, number, average of three numbers था तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन थ्री था, थ्री पुट कर दिया। अब कितना एवरेज था, सेवन, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन हो गया, ओके है। Average of first two number दिया है तो यहाँ क्या होगा, sum of observation of first two number, first two numbers, ठीक है। फर्स्ट टू नंबर्स क्या हो जाएगा बच्चों, सिंपल सा पांच है तो कितना हो जाएगा, पांच दूनी दस, क्लियर है। तो अब जरा सोचो, कॉन्सेप्चुअली सोचो, अगर नंबर क्या था, ए था, बी था और सी था, ठीक है। तो मैंने इन तीनों का सम निकाला कितना, इन तीनों का सम निकाला हूं मैं ट्वेंटी वन निकाला हूं, कितना निकाला हूं बच्चों, ट्वेंटी वन। और मैंने फर्स्ट टू नंबर इसका इसका सम यानी माइनस कर लूं मैं ए और ए और बी को, किसको, ए और बी का सम को माइनस कर लूं। यहाँ A plus B plus C का सम कितना निकाला हूं, ट्वेंटी वन, और माइनस क्या करने जा रहा हूं, ए प्लस बी के सम को मैं माइनस कर रहा हूं, जिसका सम कितना निकाला हूं मैं, टेन। तो किसका बचेगा बच्चों, किसका बचेगा, समझ में आ रहा है किसका बचेगा, थर्ड वाले का बचेगा। किसका, थर्ड वाले सी का इनकम निकल आया, कितना होगा सी का इनकम, इलेवन, यानी थर्ड पर्सन का इनकम कितना होगा, इलेवन होगा बच्चों। तो कहने का मतलब ये कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, ये ऐसे लिखना नहीं है कंपटीशन में, लेकिन कॉन्सेप्ट अगर आप समझ जाते हो तो बड़ा से बड़ा क्वेश्चन जो है आसानी से समझ में आ जाएगा। तीनों के सम ऑफ ऑब्जर्वेशन में से दो का सम ऑफ ऑब्जर्वेशन निकाल दिया तो बचा थर्ड वन का, दैट इज कॉल्ड इलेवन। तो बच्चों ऐसे ही नए वीडियो के साथ मैं फिर नेक्स्ट डे मिलूंगा पार्ट थ्री लेके एवरेज का। तो बच्चों क्वेश्चंस लगाते रहिए, नोट्स प्रिपेयर करते रहिए, पूरे कॉन्सेप्ट को लिखते चलिए कि बाद में कभी आप मिस करो तो दोबारा रिकॉल कर सको। और वीडियो अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, और कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं आया, कमेंट बॉक्स में मेंशन करते हुए जाना। Thank you.